वापस सवागत है अते एह लेक्चर नंबर तरवंजा है अते आज असी आडर एक अते डिगरी एक दियां डिफरेंशियल एक्वेशन्स ते आपनी चर्चा दुबारा कंटीन्यू रखांगे आज दा टोपिक इग्जेकट डिफरेंशियल एक्वेशन्स होवेगा इसलेई मुख तौर ते इहना इग्जेकट डिफरेंशियल एक्वेशन्स दी जान पछान्ते ते आन देवांगे अते नाल ही इग्जेकट डिफरेंशियल एक्वेशन्स दा solutions की में पता करना इसलेए इग्जेकट डिफरेंशियल एक्वेशन्स की हन जेकर ए M अते N X अते Y दे function हन ता इस equation M, D, X पलस N, D, Y नो exact केहा जान्दा है जेकर X, Y दा A function F इस तरह एक्वेशिट हन्दा है कि इस function D, X, Y दा डिफरेंशियल एक्वेशन्स दे इस पाग left hand side E, M, D, X पलस N, D, Y दे बिल्कूल इक्वेल होए जेकर function A, F, X, Y इक्वेशिट हन्दा है ता दो variable दा function जिना दा डिफरेंशियल बिल्कूल इस M, D, X पलस N, D, Y दे बराबर होवे एकवार याद करा दमा के function F, X दा डिफरेंशियल की सी इसलिए differential असी पहला ही दो variable आँ दे calculus विच Y बारे चर्चा कर लई है इसलिए इस दो variable F, X दे function दे differential नू, X दे संबन्द विच इस F दे partial derivative अते X पलस डेल F बटा डेल Y अते DY दे इस differential वजों परिपाशित कीता सी इह दो variable आँ दे function दे differential दी परिबाशा सी जिस बारे असी दो variable आँ दे function दे calculus विच पहला ही पढ़ लेा है इसलिए हूँ असी की लब रहे हां असी हूँ फंक्शन F लब रहे हां जिस दा differential बिल्कुल इस differential equation जा इस differential equation दी left hand side दे बराबर होवे अते ताद असी इस differential नो execute differential आखांगे क्योंकि differential equation बिल्कुल किसे function दे differential दे बराबर हुन्दा है अते एक वार जदों असी अजेहा function लब लेंदे हां ता integration बहुत असान हो जान्दा है क्योंकि साढ़े कोल F दा differential है कि इस F दा differential इस दे इकुल है अते तद solution ए होवेगा कि F कोन स्टेंड दे इकुल है इसलिए main काम में इस function F दापता करना है जिसदा differential दिता गया differential equation दे बिल्कुल बराबर है इसलिए असी जाता हो F दा पता करिये जिसदा differential ए होवे जां दूजे शब्दा मिच जिमे के असी पहला ही चर्चा कर चुके हां कि इस differential नू X दे संबंद विच पार्शल डेरिवेटिव अते YDY दे संबंद विच DX पार्शल डेरिवेटिव वजों परिपाशित कीता जांदा है जो लाजमी ही इस M DX पलस NDY दे इकुल होना चाहिदा है इसलिए इत्थे differential equation दे exact होन लई जरूरी अते sufficient condition दे संबंद विच बहुत ही वदिया नतीजा निकल के आउंदा है अते इत्थे एक differential equation लई जरूरी अते sufficient condition AMD X पलस NDY बिलकुल सही है जो डेल M बटा डेल है इसलिए इस function M दा partial derivative इत्थे एक function N दे partial derivative दे equal होना चाहिदा है अते इस तो बाद सिरफ एकाफी नहीं है बलके एक जरूरी वी है इसलिए साड़े कोले थे दो में तरीके हन जिसदे आउसार एक condition एक differential equation दी exactness लेवी जरूरी है अते एक condition एक differential equation दी exactness लेवी काफी है इसलिए क्योंके एक बहुत महतव पूरन नतीजा है असी इस दे पूरूफ नू भी देखांगे इसलिए मान लओ कि जेकर दिती गई differential equation सही है ता एक condition जरूरी है इस तो बाद डेल M बटा डेल Y डेल N बटा डेल X दे इकुल होना चाहिदा है इसलिए exact equation देओ ता आसी मान लइए कि equation exact है अते फिर असी परूफ करांगे कि एक condition रखदा है इसलिए जेकर इते एक equation exact है ता साढ़े कोल दो वेरियेबल दा एक function F एक function होवेगा जिसदा differential exact differential equation दी परिभाशा अनुसार M dx पलस N dy होवेगा इसलिए जेकर differential equation इस तो बाद इस डेल F बटा डेल X इन M dx पलस डेल F बटा डेल Y इनटू दददा dy दित्ती गई इस differential equation दे इकुल है अते हुने इस dx अते dy दे कोईफिशेंट इसनू बराबर कर दे हां ता साढ़े कोल इत्थे dx अते right hand side वी साढ़े कोल dx है अते फिर साढ़े कोल a dy है अते साढ़े कोल dy है इसलिए असी बराबर कर सकदे हां क्योंके हुने a इकुल होना चाहिदा है इसलिए डेल F बटा डेल X इस M दे इकुल होना चाहिदा है अते डेल F ओवर डेल Y N दे इकुल होना चाहिदा है इसलिए इहना कोईफिशेंटस नो हुन डेल, dx अते dy दे इकुल करदे होए, असी इत्थे प्रापत कर रहे हां कि m डेल f बटा डेल x दे इकुल है, अते n डेल f बटा, डेल y दे इकुल है, इसलिए असी हुन सानू ए मननन दी जरूरत है कि a, f, second order partial derivatives तक continue है, क्योंकि सानू second order derivative दी बराबरता नू मन लेना चाहिदा है, अते इसलिए ए मन लेना, काफी है कि f second order derivative तक continue है, इसलिए हुन अजिहा हुन नाल असी वाई दे संबांद विच m दा ए पार्शल डेरिवेटिव प्रापत कर दे हां, जिसदा मतलब है कि ए थे व f बटा डेल वाई डेल एकस, दा second order partial derivative है y अते एकस दे संबांद विच, second order partial derivatives दी continuity नू मन दे हुए असी इस, differentiation दे order नू reverse भी कर सकदे हां, जिसदा मतलब है कि ए डेल दो f बटा डेल x डेल y दे इकुल है, इसलिए इते, ए डेल f डेल दो f डेल x y है ऐसी, फून इतों कर सकदे हां, पता लगाओ कि ए डेल n बटा डेल x तो इलावा होर कुझ नहीं है क्योंकि, A del N बटा del X इत्हों del N बटा del X दा del 2 F बटा del XY होवेगा अते ऐ del 2 F的 X del Y इसलई असी ने इस del बटा N अते Del X दे नाल बदल दिता है इसलई सानू पहला तो एक कांडिशन मिल गई है कि del M बटा del N बटा del X दे एकुल होना चाहिदा है अते एह जरूरी condition है क्योंकि असी इस नाल शुरुवात कीती है कि दित्ती गई equation एक्वेशन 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 है अते फिर सानू पता लगगा है कि एह mode condition होनी चाहिदी है अते जेकर एक condition बनी रहन दी है ताहुन असी दुझे तरीके नाल देखांगे फिर असी दिखावांगे के equation एक्वेशन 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 है अते ए इस जरूरी अते sufficient condition दे proof नूँ पूरा करेगा इसलिए इत्थे असी हुन ए लेंदेहा की दित्ती गई condition सफिशन्ट है जिस्दा मतलब के असी मन देहा की साढ़े कोल एक condition अते फिर असी दिखावांगे के amdx plus ndy exact है इसलिए एह दर्सावन लई के a exact है सानू असल विच एक function f प्रापत करना होवेगा जिस्दा differential बिल्कुल amdx plus ndy है इसलिए इस दा मतलब है के सानू इत्थे fx y function पता करन्दी जरूरत है के इस function दाए differential mdx plus ndy दे इकुल है इसलिए इस अजेह function दे construction लई एह हुन थोड़ा theoretical है इसलिए तुसी mdx दे integral partial integral दे रूप विच a g x y फकंशन लोगे ए इस फकंशन f दी परकिर्यादा construction है इसलिए इत्थे असी function g नू दित्ते गई m में इस m दे integral दे रूप विच लेंदे हा जिमें के इसलिए इत्थे इस integral तो पाव है कि एकस दे संबंद विच इस g दे partial derivative दा derivative m है क्योंकि साढ़े कोल एकस दे संबंद विच इत्थे सिर्फ integral है अते असी इत्थे differentiation लेंदे हा इसलिए इस relation तो एकस दे संबंद विच जी दा partial derivative तोहानू a m प्रापत करेगा इसलिए इस तरह दे जी खोन नाल असी इस f दे consider कट करन तो पहला की दिखावांगे जिस दा differential m dx पलस ndy है असी दिखावांगे के ए फंक्षन इत्थे n माइनस डेल जी बटा डेल वाई है इसलिए n differential equation विच दिता गया फंक्षन है इस consider कटड फंक्षन नू कटाओ अते इस दा derivative y दे संबंध विच है अते जेकर असी इत्थे इस अंतर नू लेंदे हां ता ए फंक्षन एकल्ले वाईदा एक फंक्षन है इसनू असी फंक्षन एफ दे construction तो पहला दिखावना चाओंदे हां इसले इस अरत नू दिखाऊन लें सानू एकस दे संबंध विच पार्शल डेरिवेटिव प्रापत करना होवेगा अते जेकर एस सिफर ते आउंदा है ता इस दा मतलब ए है के ए एकस तो फरी है अते सिर्फ वाईदा ए फंक्षन है इसले इह हुन दित्ते गए हां जी एम डेल जी दा इंटीगरल है अते डेल एकस एम है अते असी एक कंसिडर करना चाओंदे हां कि इस फंक्षन एन माइनस डेल जी बटा डेल वाई दा पार्शल डेरिवेटिव सिफर है जिसनू असी हुन दिखावांगे अते इस अनू दसेगा कि ए एस एन माइनस डेल जी बटा डेल वाई विच वाई सिरफ एकस तरम दा एक फंक्षन है क्योंकि जेकर असी शिफर नू दिखा सकदे हां ता ए पार्शल डेरिवेटिव है इसले हुन ए एकस दे संबांध विच एन दा पार्शल डेरिवेटिव है अते साधे कोल एकस अते वाई दे संबांध विच ए जी दा सेकेंड आडर डेरिवेटिव है इसले सेकेंड आडर मिक्सड़ डेरिवेटिव दी इस ब्राबरता नू दुबारा मान के इसले असी हुन डेल एकस बटा डेल वाई नू बदल दिता है अते इथे असी डेल ब बटा डेल एकस सानू। Construction दित्ता गया है, इसलए M तो इलावा कुछ भी नहीं है इसलए ए डेल बटा डेल एकस अते माइनस डेल M बटा डेल वाई है ए दित्ती गई condition है, ए ओही है जो असी मान लई है कि एक condition है अते असी दिखावांगे के equation है अते exact differential equation है, इसलए ये थे एक condition सी की डेल N बटा डेल X डेल M बटा डेल Y दे इकुल है ता असी उस condition नूँ देखाँगे असी हुन देख्या है कि जेकर एक condition बनी रहन दी है ता ए N माइनस डेल G बटा डेल Y सिरफ Y दा function होवेगा उते असी एकस नूँ इस function विच N माइनस डेल G बटा डेल Y जान दे हाँ जे हुन इस नाल असी कंस्टर कट कर सक दे हाँ हुने ए F अते F कुझ भी नहीं है पर इते G है जिसनूँ असी इस M दे integral रूप विच कंस्टर कट कर दे है ता ए G पलस A function इते N माइनस डेल G बटा डेल Y है जो कि सिर्फ वाइदा एक function है अते असी इते वाइदे संबंध विच इंटीग्रेट हाँ इसलिए असी हुन की परूफ करांगे के A F असल विच परपस नूँ हल करदा है जिस दा मतलब है के इस F दा differential कुछ भी नहीं बलके M D X पलस N D Y है इसलिए असी इसनूँ हुन अगली सलाइड विच दिखावांगे ठीक है ता इते इसलिए असी दिखावांगे के ए डेल F M D X पलस N D Y है इसलिए इस साड़ा F है अते जेकर असी इस F दा differential लेंदे हां ता डेल F अते हुन परिबाशा दे अनुसार एह डेल G इते डेल G X दे संबंध विच जीदा partial derivative होवेगा अते partial derivative G Y दे संबंध विच अते इस दे नाल असी इस D X अते D Y नू प्रापत करन लेता जो इते D G दा differential है अते हुन फिर इस दे differential लें उही परिबाशा हुन साडे कोल एह function है इसले ही इस function दे डेल बटा डेल X नू D X अते डेल बटा डेल Y विच अते इन टू इस D Y इसले हुन असी एह देख्या है कि सिर्फ Y दा एक function है जो असी पहला ही जांच कर चुके हां कि एह सिर्फ Y दा एक function है अते एह integral कुदरती तौरते सिर्फ Y दा function होवेगा इसले ही इत्थे जदों असी एकस दे संबंद विच पार्शल derivatives दे उपर गाल कर दे हां ता एह शबद सिफर ते set किता जावेगा अते इत्थे फिर साडे कोल डेल बटा डेल Y है क्योंके इह गोज टू सिफर है अते फिर साडे कोल ए डेल जी बटा डेल एकस डी एकस डेल जी बटा डेल Y डी वाई है अते इस तो क्योंके इह इस integral दा derivative सी इसले ही integral अते differential नू हटा दिता जावेगा ता साडे कोल माइनस डेल जी जी बटा डेल Y multiplied by A D Y इसले ही इते साडे कोल N D Y है जो एक टरम होवेगा ता N D Y दूजी तरम डेल जी बटा डेल Y into D Y अते होन दुबारा इसले ही साडे इते ए दो टर्मज हन ओ एक दूजे नू कैंसल कर दे हन अते फिर असी ए डेल जी बटा डेल एकस D X पलस N D Y प्रापत कर दे हा अते ए डेल जी बटा डेल एकस कुझ भी नहीं है पर M इते डेल जी बटा डेल एकस M तो इलावा होर कुझ नहीं है ता M है ता जो असी M D X अते इते A पलस अते D Y इसले ही M D X पलस N D Y इसले ही A O है जो असी दिखाऊना चाओंदे हा इसले ही इते परपजनू हल करन्दे नाल F है जो F दा डिफरेंशियल है इसले ही A F एगजिस्ट करदा है एक वार जदों असी A मन लेंदे हा के A कांडिशन सफिशेंट कांडिशन नू रख दी है ता जो असी अजहे F नू बना सकी है जिस्ता डिफरेंशियल इस M D X पलस N D Y दे बिल्कुल एकुल होवे इसले ही असी हुन देख्या है कि डिफरेंशियल एकवेशन M D X पलस N D Y ले इह जरूरी अते सफिशेंट कांडिशन ए है कि डेल M बटा डेल Y दा डेल N बटा डेल X दे इकुल होना चाहिदा है इसले ही सानू इस कांडिशन दी इग्जेक्टनेस दी जांच करन दी लोड है अते एक वार जदों असी जान देहा कि एकवेशन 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 है ता सानू इस F नू किसे तरह बनावना पवेगा जिस दा डिफरेंशियल दित्ता गया डिफरेंशियल एकवेशन M D X पलस N D Y है अते जेकर एग्जेकट नहीं है ता सानू कोई होर तरीका लबना पवेगा जां डिफरेंशियल एक्वेशन दा सल्यूशन कड़ना पवेगा ठीक है इसलेई इते सिर्फ एक टिपनी है एक्वेशन दा सल्यूशन इस M dx पलस N dy है ता सानू पता है के एक्वेशन सही है इस दा मतलब है के एक फंक्षन F है जिस दा डिफरेंशियल A m dx पलस N dy है इसलेई A, D, F, 0 दे equal है, अते फिर असी F दे टर्मज विच सल्यूशन लिख सकदे हां, कि F 1 कोन स्टेंट है, क्योंकि इस फंक्षन दा differential सिफर है, इसलिए A function कोन स्टेंट होना चाहिदा है, इते कोन स्टेंट दे equal हो सकदा है, ता F इस equation तो C दे equal, F equal है, सिफर तक, असी प्रापत कर रहे हां, कि F सीदे equal, इसलिए A O relation है, जिस दी असी पाल कर रहे हां, अते A इस differential equation दा solution है, F सीदे equal है, इक्जेकट differential equation दा solution है, इसलिए दुबारा त्यान दियो कि साढ़े construction दे अनुसार, A F, F, M, D, X दे integral दी इक टरम सी, अते फिर साढ़े कोल ए integral टरम वी है, एक F है, जो असी पहला ही कंस्टर कटड किता है, इसलिए A सानु अफसोस है इथे, A साढ़ा F है इथे, असी इसनु theoretically तोर्ते कंस्टर कटड है, अते असी इस, तो असल विच होर की प्रापत कार सकदे हां, असी इह भी नोटिस कीता है, ता असी उत्थे दिखाया है, कि जे करे equation एक्वेशन एक्जेक्ट है, ता ए N माइनस डेल जी बटा डेल वाई सिर्फ वाईदा एक फंक्शन है, अते फिर एक डाइरेक्टरी है, जो कई टैक्सेट बुकां विच भी वर्ती जान दी है, इसलिए जदों असी जान दे हां कि differential equation एक्जेक्ट है, ता इत्थे असी दित्ती गई, differential equation ले एक्जेक्ट सल्यूशन नू लिख सक दे हां, इसलिए इत्थे MDXM दा इंटीगरल दित्ता गया है, ता जो असी MXM दा इंटीगरल पता लगा सकीए, इस विच सेकेंड पार्ट ले, क्योंकि ए थोड़ा जहां सानु जी पहला अते partial derivative अते N- नू सेट टाप करना होवेगा, इसलिए directory case जो बिल्कुल इत्थों ओंदा है, कि असी जान दे हां कि ए सिर्फ Y दा function है ता, असी इस N तो की लें दे हां, क्योंकि N- करके सानु इस नू हटाउना होवेगा ता, जो ए सिर्फ Y दा function बन जावे, इसलिए टर्मज अते जेकर असी इत्थे शामल कर दे हां ता, X शामल नहीं हन, पावे स N दियां टर्मज, जिस विच सिर्फ Y है, इसलिए इत्थे X नहीं होना चाहिदा है, इसलिए सिर्फ Y दियां टर्मज होनियां चाहिदिया हन, जेकर असी N तो लें दे हां, अते फिर इत्थे इंटीग्रेट हुंदा है जो दित्ती गई differential equation दा बिल्कुल solution है इसले असी उदारन विच भी देखांगे कि कोई वी इस directory दी वर्तों कर सकदा है पर इस दी कोई load नहीं है क्योंकि एक वार सानू पता लग जानदा है कि equation exact है सानू सिर्फ एक function दा पता करना है जिसदा differential A है अते एक होर systematic approach है जो इत्थे इस F लई काम कर दी है इसले सानू इस direct formula दी वर्तों करंदी लोड नहीं है इस case विच ता आओ असी इत्थे उदारन दे के विखिये असी ए x square minus 4xy minus 2y square dx अते पला से y square minus 4xy minus 2x square dy सिफर दे equal है इसले इत्थे m facet part m dx वर्ग minus 4xy अते minus 2y square है अते इत्थे दूजा पाग n है इसले इसले साढ़े कोल दिते गए differential equation विच ए m अते n है पहला सानू ए देखना होवेगा की की सवाल exact है जा नहीं मतलब की सानू del m बटा del y नू compute करना पवेगा अते ए दसदा है के n बटा del x minus 4y अते minus 4x होवेगा इसले डल y बटा del m अते del x बटा del n दो में समान हन अते ए exactness ले बिल्कुल सही condition है इसले दित्ती गई equation exactness है इसले असी जान देहा के एक function f एगजिसिट है जिसदा differential बिल्कुल इत्थे दिता गया है a m dx plus n dy अते हुन इस f नू किमे कनस्टर कट करिए तांकि इत्थे केस द्वारा असी जान देहा के df एकवारेस दे equal है इसले असी जान देहा के formula इस function दे फरकदा अनुसर्न करदा है f del f बटा del x dx पलस del f बटा del y है जो के इस f दा differential है अते a इस दित्थे m dx दे equal होना चाहिदा है अते dy तां इत्थे असी इस f दे इस m नौल अते f दे इस n नौल रिलेशन्स रख सक्दे हा इसले इस साढ़े कोल इत्थे है s दे संबंद विच इस f दा del f बटा del partial derivative इस m दे equal होना चाहिदा है पावे x i x square n-4xy-2x i x square अते y दे संबंद विच इस f दा partial derivative n दे equal होना चाहिदा है जो कि y square-4xy-2x i x square है इसले साढ़े कोल हुने दो रिलेशन्स हन del f बटा del x इस फंक्शन द्वारा दित्ते गए del f बटा del y इस फंक्शन नाल दित्ता गया है इसले हुने इना दो equations तो सानू ए पता लगाउना होवेगा कि f की है जिस्दा partial derivative x दे संबंद विच partial derivative द्वारा f y दे संबंद विच दित्ता गया है इसले इथे जेकर असी इसनू x दे संबंद विच इस फसट equation नू integrate कर दे हाथा की होवेगा इसनू इत्वों तिन by x क्यूब दे रूप विच f प्रापत होवेगा सानू 1-4y मिलेगा आते ए x 2 दा सक्वेर है ता इत्वे माइनस 2x i x सक्वेर y आते इत्वे सानू माइनस 2y सक्वेर मिलेगा आते जदों असी इसनू integrate करांगे ता x आवेगा इसलिए ए integral है अते एक ए ए integration दा एक कोनस्टेंट है जोके इस case विच क्योंके x दे संबांद विच पार्शल डेरिवेटिव सी ता फिर इत्वे वदेरे general कोनस्टेंट हो सक्दी है y दा एक function हो सक्दा है इसलिए असी इस f नू प्रापत करन ले इत्वे डेल एक बटा डेल एकस नू इंटीगरेट कीता है पर इत्वे सी इक y इनटू तस्वीर विच आ रहा है अते असी इत्वे एक होर equation दी वर्तों नहीं कीती है इसलिए हून इस f तो इत्वे इस दित्ते f तो जोके सानू एकस दे सम्बांद विच इनटीगरेट करके परापत होया है असी हून एकस दे सम्बांद विच अंतर करांगे इसलिए y दे स्मबांद विच अते फिर असी इस दित्ते गए partial derivative दी बराबरी करांगे ता y दे सम्बांद विच डिफ्रेंशियल ते 80 इत्थे की प्रापत करांगे ए तरम है एकसालोन है, इसलिए ए y दे संबांध वीच इत्थे सिफर होवेगा ता सानुम माइनस 2x प्रापत होवेगा जो सक्वेर है अते इत्थे y दे संबांध वीच इसलिए सानुम माइनस 4xy अते c1y जा इस तरह इथे derivative मिलेगा इसलिए एह y सक्वेर माइनस दे इक्वल है ए 4xy माइनस 2x सक्वेर है जो पहला ही इथे दिता गया है कि y दे संबंध विच पार्शल डेरिवेटिव इस दे इक्वल होना चाहिदा है इसलिए हुने इथे असी असल विच इस कोन स्टेंट तरम नूँ आसानी नाल प्रापत कर सकदे हां इससी इक प्राइम क्योंके ए एन दा एक डेरिवेटिव है साडे इथे इस विच अंतर है इसलिए सानू वो डेरिवेटिव भी मिलेया है इसलिए असी इथे की देख देहां कि माइनस दो एकस आई एकस सक्वेर इथे दो में साइडस हन अते माइनस चार एकस वाई वी है इसलिए जो असी प्रापत कर देहां सानू सी इक प्राइम वाई वाई सक्वेर दे इक्वल मिलदा है इसलिए असी एक condition प्रापत कर दे हां कि y दे संबंध विच सी एक दा derivative एक y सक्वेर है अते हुन असी इसनों integrate कर सक दे हां इसलिए असी इते एक y y cube दे equal है अते एक कोन अस्टेंट है इसलिए एक वार जदों असी सी एक प्रापत कर लेंदे हां ता असल विच असी एक प्रापत कर दे हां इसलिए एक वार जदों साधे कोल f हुनदा है ता असी solution नू लिख सक दे हां क्योंकि f कोन अस्टेंट दे equal है इसलिए जो solution असी f हुआंगे ओ कुछ कोन अस्टेंट 3 दे equal है असी इसलिए नाम इसलिए रख्या है क्योंकि c2 असी पहला ही वरत चुके हां ता c3 अते इसलिए मतलब है कि हुन इस equation विच c1 नू इथे इस f equation विच सबस्टिट्यूट करके इस साधा f है इसलिए यह थे एक कैफ है अते c2 नाल c3 दे equal है हुन c2 अते c3 दो डिफरेंट आर्बिट्रेरी कॉंस्टेंट सहन पर असी एक इनटू कर मरज सक दे हां अते इस दा मतलब है कि यह असल विच equation दा solution है असी यह थे इस equation नू तिन नाल मल्टिपलाइड कीता है इसलिए x3 माइनस 2x square माइनस 6x square y है अते इस माइनस 2xy square नू दुबारा तिन नाल मल्टिपलाइड कीता है ता जो असी वी 6xy square अते पलस a y square जदो तिन नाल मल्टिपलाइड कीती जान दी है अते C3 अते माइनस C2, असी इस तिन नाल मल्टिपलिकेशन करके इते एक होर कोन स्टेंट लिया है जो इस differential equation दा solution है जिसनू असी लिया है, जदों एक वार equation एक्जेकट हो जान्दी है ता परकिरिया ठीक उसे तरह हुंदी है जिमें साधे कोल इते है, सानू इसनू इक्वल करन्दी लोड है, डेल F बटा डेल X इक्वल है M, अते डेल F बटा डेल Y इक्वल है N, अते उत्थों असी हुने इसनू इंटीगरेट कीता है, फिर differential equation दिते गए, हुन सवाल ए है कि जेकर असी इते उही परकिरिया वर्त दे हा जदों equation एक्वेशन इग्जेकट नहीं हुन दी ता किस पोइंट ते सवाल दा हल जा रास्ता मिलेगा जा असी, किते फस जावांगे अते सानू किते पता चलेगा कि अजेहा F मौजूद नहीं है, इसलिए जेकर गलती नाल ठीक है, इस तो पहला की असी उस डायरेकट अपरोच दी वर्तों करके इते उस पोइंट ते पहुंचिये जो असी, पहला लिख्यासी साढ़े को लिक डायरेकट फार्मूला भी है, इसलिए ए डिफ्रेंशियल एक्वेशन दिती गई है, अते सल्यूशन असी सिद्धा, इस तरीके नालवी लिख सकते हां के इंटीगरल M D X अते N दी एक टर्मज है, जिस विच X अते D Y शामल नहीं है, इसलिए इते M, डिफ्रेंशियल एक्वेशन विच दित्ता गया है, अते फिर इस दे टर्मज अते X, शामल नहीं है जो सिर्फ Y सक्वेशन टर्म है, इसलिए साढ़े कोल Y सक्वेशन दी वाई सीदे इक्वल है, अते इस इंटीगरेशन विच सानू पहला दी तरह ही बिल्कुल ओही सल्यूशन मिलेया है, इसलिए ये इक्जेकट डिफ्रेंशियल एक्वेशन दा सल्यूशन प्रापत करन लई इस फार्मूले दी वर्तों कर सक्दा है, होन असी होन उस चर्चा ते वापस की करांगे जो मैं पहला शुरू कीती सी, जेकर एक्वेशन सही नहीं है, उदारन लई असी इस इक्वेशन ते कंसिडर करांगे, अते असी पहला ए देखांगे कि ए दिफ्रेंशियल है, फिर किस पोईंट ते सानू ए ए एहसास होवेगा, कि एक्वेशन एक्वेशन नहीं है, जेकर उदारन लई असी इत्थे एक्वेशन ने इसले कांडिशन नहीं रखी है, अते सिर्फ एक एफ प्रापत करन लई अग्गे वद्दे हां, जिस दा डिफ् दिफ्रेंशियल इक्वेशन दिता गया है तांकी होवेगा, इसलेई इत्थे ए देखनली कि डैल M बटा डैल Y एकोल है, डैल N बटा डैल X A अजहा नहीं है, इसलेई O इकोल नहीं हन, अटे फिर दिफ्र दित्ती गई इक्वेशन एक्वेशन इक्जैक्ट डिफ्रेंशिय असी होन इसनु इस एकस दे संबांद विच इत्थे इंटीगरेट करांगे इसलिए F3 दे इकुल है अते AX2Y अते AXY2 अते 1Y वेखोता इस दे इंटीगरेशन उत्ते सानु ए एक फंक्शन मिलेया है अते AXY दे संबांद विच इसनु डिफ्रेंशियेट कर सकते हां अते इसनु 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 इसने बराबर एकुएट कर सकते हां इसलिए एक वार जदो असी इत्थे Y दे संबांद विच डिफ्रेंशियेट कर दे हां इसलिए 3 बटा 2XI X2 2YX मिलेगा अते फिर c एक derivative y अते होन असी इसनु इस दे equate कर दे हाँ x square पलस xy है होन आखरी time इसनु equate करनते जेकर असी सानु याद है सानु c एक मिले असी prime y y दे function दे रूप विच अते फिर असी integrate कीता क्योंकि असी differential equations इसलई ये c1 c1 y दे prime y partial derivative दे संबांद विच c एक दा order derivative y दे संबांद विच इथे सिरफ ए y दा एक function है इसलई सिरफ y दा function है जो असी इथे equal कर दे हाँ जो असी हुन c परापत कर रहे हाँ एक y इस minus x दे equal है square minus xy है इसलई left hand side एक construction है जो असी 10 रहे हाँ कि ए right hand side y दा एक function है असी इस equation विच x भी परापत कर रहे हाँ जदों की पिछले एक विच जदो equation exact है असी इसनों x दे function वजों कदे नहीं परापत करांगे इथे सानू सिरफ y टर्मज मिलनगे इसलई इथे ए x अते y दे depend कर दा है अते असी इस equation नों सोलव नहीं कर सकदे क्योंकि ए in constant है हुने थे असी इस बारे गल कर रहे हा left hand side दा ए दस रहा है कि ए सब कुझ y अते right hand side दा function है साड़े कोल x अते y दा function है इसलई कुदरती तौरते असी सोलव नहीं कर सकदे क्योंकि ए in constant equation है अते इसलई असी अजेहा F नहीं पता लगा सकदे जिस दा differential दित्ता गया differential equation है इसलई ए सिर्फ ए दर्सारे हासी की जेकर गलती नाल exact नेस दी जांच कीते बिना असी इत्हे अग्गे वद्दे हां ता असी एक अजेहे F दा पता करंदी कोशिश कर दे हां जिस दा differential ए दित्ता गया differential equation है ता असी बिलकुल इस पोइंट ते फास जावांगे जिते असी अग्गे नहीं वद्द सकदे आते इसलई अजेहा F एक जिसट नहीं करदा है इसलई का नकलूजन ए निकलदा है कि differential equation दे exact होन लई जरूरी अते sufficient condition डेल M बटा डेल Y इकोल डेल N बटा डेल X है अते एक वार जदों असी जान दे हां कि equation exact है ता असी एक F दा पता कर सकदे हां जिस दा differential M D X पलस N D Y है अते फिर असी solution लिख सकदे हां क्योंकि F कुझ कोन stand दे equal है इसलिए differential equation दी exactness दी जांच करन लई solution लबबन दी परकिरया अते अगले lecture विच असी continue रखांगे जेकर दित्ती गई differential equation एक्जेकट नहीं है ता इस solution नू प्रापत करन लई सानू किस विदी दी परकिरया करनी चाहिदी है एह थे बरते गई रेफरेंस जहन तो हाड़ा तनवाद